हेलो गाइस, आपका हमारे channel back from the dead में स्वागत है। दोस्तों, अगर आपको भी तीन पत्ती में नेटवर्क कनेक्टिविटी की प्रॉब्लम आ रही है तो इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स किया जाए आज की वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, हमारे channel back from the dead को सब्सक्राइब करें ऐसी नई नई इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो आप, अगर आपको भी ये प्रॉब्लम आ रही है तो इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करें, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको अपनी डिवाइस की सेटिंग है उसको ओपन कर लेना है। सेटिंग ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे स्क्रॉल करना है और एक ऑप्शन देखेगा SIM card and mobile network का, तो इस पर क्लिक कर देना है। और जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो जिस सिम में आपका इंटरनेट कनेक्शन है उस पर क्लिक करना है आपको। उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन दिखेगा एस एस पॉइंट नेम्स का, तो इस पर क्लिक कर देना सिंपली। तो जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो उसके बाद यहाँ पे एस एस पॉइंट नेम्स का ऑप्शन होगा, तो इसको रीसेट कर देना है। इसको रीसेट करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन होगा प्रेफर नेटवर्क टाइप, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, एल टी ई या फिर फोर जी, इन दोनों में से किसी एक को सिलेक्ट कर लेना है। तो मैं एल टी ई सिलेक्ट कर लेता हूँ यहाँ पे। इसके बाद यहाँ पे नीचे एक और ऑप्शन दिखेगा मोबाइल नेटवर्क का, तो इस पर क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे इसको ऑटोमेटिक पे ही रहने दीजिएगा। ऑटोमेटिक पे रहने के बाद इसको यहाँ पे यहाँ से बैक आ जाना है एक बार। बैक आने के बाद एडवांस सेटिंग में आ जाना है हमें यहाँ पे। तो एडवांस सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे डाटा रोमिंग का ऑप्शन होगा सबसे ऊपर, तो डाटा रोमिंग को ऑलवेज पे सिलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद नीचे एक ऑप्शन होगा मोबाइल नेटवर्क डायग्नोसिस, तो यहाँ से क्या होगा कि आपके इंटरनेट कनेक्शन की स्पीड का पता चलेगा। एक बार इंटरनेट कनेक्शन की स्पीड को चेक कर लीजिएगा। तो यहाँ से एक बार मैं इंटरनेट कनेक्शन की स्पीड को चेक कर लेता हूँ। तो यहाँ पे स्पीड नॉर्मल बता रहा है, तो नो, स्पीड नॉर्मल है। तो इसके बाद यहाँ से बैक आ जाते हैं। तो इसके बाद बैक आने के बाद फिर से सेटिंग में आना है हमें। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे कनेक्शन एंड शेयरिंग का ऑप्शन है, तो इसको यहाँ से रीसेट कर देना है, reset WiFi mobile network and Bluetooth. तो ये सब करने के बाद हमें क्या करना है, हमें एक बार अपने डिवाइस को रीस्टार्ट करना है। रीस्टार्ट करने के बाद हमारी जो भी प्रॉब्लम आ रही थी वो सॉल्व हो जाएगी।